कांग्रेस से तो एक परिवारवाद हट नहीं रहा है। दूसरों के ऊपर आरोप लगाना बहुत आसान है उनके लिए। कभी आईने के सामने खुद खड़ा होकर देखें, खुद नंगा हो जाएंगे।
मांडर के उपचुनाव में एक बार फिर से AIMIM के उम्मीदवार shishir lakda भाग आजमा रहे हैं। पिछले बार तीसरे नंबर पर रह गए थे, साढ़े तेईस हजार से ज़्यादा मत लाए थे। इस बार आपको बोल रहा है कि गंगोत्री कुजूर के गोतिया हो, एकरा वोट नहीं मिलता।
अरे, कहने वाले तो कुछ भी कहेंगे, कहने वाले कुछ भी कहेंगे, लेकिन अवाम जानता है कि हम लोग क्या हैं।
हाँ, लेकिन अभी से ही कांग्रेस आपको बी टीम के रूप में प्रचार प्रसार कर रही है।
कांग्रेस खुद एक बी टीम है। कांग्रेस से तो एक परिवारवाद हट नहीं रहा है। दूसरों के ऊपर आरोप लगाना बहुत आसान है उनके लिए। कभी आईने के सामने खुद खड़ा होकर देखें, खुद नंगा हो जाएंगे।
आप पिछले बार तीसरे नंबर पर थे, इस बार आपको क्या विश्वास लग रहा है कि मांडर की जनता क्या करेगी?
इस बार मांडर में बदलाव होगा और मजलिस इस बार चुनाव जीतेगी। जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की नीतियों से लोग परेशान हैं पूरे देश में, पूरे देश में, jharkhand प्रदेश में। आप देखिए, अभी महागठबंधन की सरकार है, महागठबंधन की सरकार में भ्रष्टाचारियों पर कैसे कार्रवाई हो रही है आप खुद देख रहे हैं, और वही भ्रष्टाचार के चलते वहाँ के विधायक की विधायिका गई है। आप लोग इन चीज़ों में फोकस कीजिए।
लेकिन बंधु तिर्की की बेटी कह रही है कि ये साजिश हो गया मेरे पिताजी के साथ, इसीलिए जनता की अदालत में आए हैं न्याय मांगने।
ये कैसा साजिश है? अरे भाई, साजिश क्यों करेगा कोई, क्यों करेगा साजिश? ये सच्चाई है और ये कोर्ट का मामला है, कोर्ट ने फैसला सुनाया है, कोई जनता तो नहीं, जनता ने तो नहीं फैसला सुनाया है, कोर्ट ने फैसला सुनाया है, तो कोर्ट का फैसला का सम्मान करना चाहिए लोगों को।
तो मतलब आपको लग रहा है कि भ्रष्टाचार और परिवारवाद ऐसा मुद्दा है जिसके चलते आपको वोट मिलेगा?
जी बिल्कुल मिलेगा। और भी मुद्दे हैं, सिर्फ भ्रष्टाचार और ये नहीं, देश का आज संप्रभुता खतरे में है, देश का संप्रभुता खतरे में है, एकता खतरे में है। इन सब चीज़ों को लेकर हम लोग जनता के पास जाएंगे, आवाम के पास जाएंगे और निश्चित तौर से जनता ने अगले बार तेईस हज़ार वोट दिया था, इस बार हम लोग को जिताएगी।
तो क्या ओवैसी जी भी आएंगे आपके प्रचार के लिए?
बिल्कुल बातचीत हो रही है और हम लोग उम्मीद कर रहे हैं, समय हम लोग मुकर्रर करने का प्रयास कर रहे हैं और ज़रूर उम्मीद करते हैं कि ओवैसी साहब आएंगे प्रचार के लिए।
शुक्रिया। तो shishir lakda जी को ये पूरा विश्वास है कि ओवैसी जी आएंगे इनके प्रचार में और इस बार का जो प्रचार होगा उससे पूरा फिजा बदल जाएगी। और लेकिन जो नतीजा आएगा, तीसरे नंबर से पार्टी सीधे पहले नंबर पर आ जाएगी। कह रहे इस बार वहाँ की जनता ना फूल के पक्ष में है ना हाथ के पक्ष में है, पतंग उड़ेगा इस बार। शुक्रिया।
बायोम।
डॉक्टर बनने का है सपना मगर सही गाइडेंस की है कमी, तो आए बायोम ranchi में सिर्फ मेडिकल की तैयारी के लिए एक बेहतरीन संस्थान, नीट और एम्स की तैयारी के लिए सन 2001 से मेडिकल प्रिपरेशन के लिए सबका भरोसेमंद संस्थान बायोम, हीनू एवं नगरा टोली ranchi।
The Followup.in.
Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.